Bigg Boss 17 को इस हफ़्ते नया किंग मिल गया है। इसके साथ ही सोशल मीडिया पर चर्चे भी शुरू हो गए हैं कि यह पॉपुलर कंटेस्टेंट इस सीज़न का विनर भी बन सकता है। चैनल ने यह घोषणा की है कि Munawar Faruqui Bigg Boss king of the week है। जनता ने उनको यह ताज दिलवाया है। Munawar lockup OTT winner रह चुके हैं। वह बिग बॉस के स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है। सबसे बड़ी बात, उनकी फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी तगड़ी है। मुनावर के अलावा विकी जैन को भी दिमाग वाला खिलाड़ी माना जा रहा है। वहीं पॉपुलैरिटी के मामले में अंकिता की फ़ैन फॉलोइंग भी काफ़ी तगड़ी है। मुन्ना है मास्टरमाइंड तो आखिर कैसे? आइए जानते हैं हम इस वीडियो में। जी हाँ, अनुराग डोभाल उर्फ़ बाबू भैया शो छोड़ने की बात कर रहे हैं। इस बीच कलर्स ने इस हफ़्ते के बिग बॉस किंग के नाम की घोषणा कर दी है। कलर्स ने पोस्ट किया है, आपके प्यार ने बनाया मुनावर को इस बार Bigg Boss king of the week. इससे पहले यह खिताब अनुराग डोभाल को मिला था। इस पोस्ट पर मुनावर के फैंस ने ज़बरदस्त रिस्पॉन्स दिया है। कई लोगों ने कमेंट्स किए हैं कि सिर्फ़ बिग बॉस किंग ही नहीं, मुनावर बिग बॉस विनर भी बनेंगे। कई लोग अपने मुन्ना मास्टरमाइंड के लिए विशेष भी लिखी है। एक यूज़र ने यह भी लिखा है कि अनुराग और मुनावर की बाहर फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी तगड़ी है, जिसका फ़ायदा उन्हें मिल रहा है। बाकी लोग भी अच्छा खेल रहे हैं, इस बात का ध्यान रखकर किंग बनाना चाहिए। मुनावर को शुरू से गेम का मास्टरमाइंड माना जा रहा है। उन्हें इस रियलिटी शो के दांव पेच पता है। मुनावर, अंकिता और विक्की के अलावा मनारा चोपड़ा को भी लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। शुरुआत में उनकी हरकतें लोगों को क्यूट लग रही थी, हालाँकि अब कुछ लोग उन्हें नेगेटिव भी बोल रहे हैं। ऐश्वर्या शर्मा भी लाइमलाइट ले रही हैं, हालाँकि पति नील से झगड़ने के बाद जनता के सामने वो वैम्प बन गई हैं। तो इस तरह से बिग बॉस के घर में कभी झगड़ा तो कभी प्यार देखने को मिलता ही है। वैसे आप सब लोगों को कौन सी जोड़ी सबसे मस्त लगती है, सबसे खूबसूरत लगती है, इसके लिए एक कमेंट तो बनता ही है। तो चलिए फटाफट से कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।